हालो दोस्तों नमस्कार मैं आप सभी का स्वागत करता हूं एस्वी मोटो ब्लॉग्स में हो जैसा कि बहुत दिन हो गया है मुझे ब्लॉगिंग की हुए आज का दिन थोड़ा मतलब थोड़ा क्लावडी और धूप और खाया होते रह रहा है तो आज का दिन बहुत ही मतलब उतना नहीं अच्छा है लेकिन तब भी आपका भाई आज आपके लिए ब्लॉग बनाएगा थोड़ा थंडा है और मैं अभी वहाटी रिपाइनेरी रोड पे जा रहा हूं और यहां क वहाँ अज ह Son May I also make the ball in the Ocean अज एकका मेरे मैं अ चालिए आपको वहाँ पे झाल के दिखाते हैं कैसा ब कि दढ़ हो और ही winterstar और विंटेज बाइक को देखिए का मैंने वहां पर सुना है कि जैसे कि वर्ल्ड बाट तू कभी मतलब वह क्या बोलते हैं एक दो कार है अगर आ हमारा दिन अच्छा रहा तो हम लोग आज देखेंगे वैसे तो आज आज 18 जैन है और दिन है मंगलवार का तो आज मैं सोची रहा नाइन हंड्रेड के सा गवार्टी में तो आप लोग सेफ रहिए और घर पे रहिए और मेरा तो यह है कि मतलब मुझे ब्लॉगिंग करना होता है तो मुझे तो बाहर जाना ही पड़ता है तो आज मैं बहुत दिनों के बाद बाहर निकला हूं तो सुचा कि ब्लॉगिंग करना है और यह खारगुरी हिल्स चल रहा है चल रहा है और जैसा कि मेरे बहुत सारे दोस्तों ने कहा था कि भाई तू मोटो ब्लॉगिंग नाम का चैनल कोला है भाई थोड़ा वाइक पे ब्लॉगिंग अगेरा कर आई यह देखिए सामने ब्रह्मपुत्रा का व्यूव कि यहां पर बहुत सरे लोग दूटे हुए पता नहीं किसे हैं चलिया आपको थोड़ा तेजी से चलते हैं और मिलता है आपको मेरा फ्रेंड वेट कर रहा हो गया मैंनों से टाइम 12 वजे का जिया था लेकिन मुझे लग रहा है कि मैं लेट हो चुका हूं तो चलिया आपक कि मेरे कॉलेज के पीछे रहता है तो वहीं पर चलते हैं मिलते हैं आपके उसके बाद चलते हैं हम लोग ट्रेजर्ड विल्स सब्सक्राइब करें तो आज चलिया आपको दिखाते हैं विंटेज कार तो अभी हम लोग वागी से बाहर जा रहे हैं थोड़ा थोड़ा और स्टाइंग लेगा हमें और आप्रोफ आदा गिंटा में हम लोग ट्रिजर्ड मीजियम पर जाएंगे चलिए देखते हैं कि वह है और क्या नहीं है अगर हम लोगा किसमत अच्छा रहा तो आज हम लोगों वेंटेज कार और वेंटेज बाइक आपको दिखाएंगे और हमारा किसमत खड़ाब रहा तो नहीं दिखा पाएंगे जले मिलते हैं आपको पहाड़ों में अब हो अर्ट का प्लॉब बीव अगा अगर प्लोग देखते हैं मोटो ब्लॉब है भुरा हॉद्म पाइक के साथ जगया नगता है यहां इन उन्हुने पेट्रोल नियाम परला नहीं ऊदल का was यह रहा हो पेटरोल पूप oh no, वो वालरी यह वाल पतरोल पादा यह वाल पतरोल पूप पूप दो रूप्री सस्ता में जा वाद इस पतरो तहाँ, I think, 92 रूपीš रे पतरोल आज कर यह तो देखो भाई यह सामने का विव देखो भाई नेक्स लेवल कते ही जारे भाई मुझे लगता है कि इस तरह आने का मेरा प्लान इतना सही था भाई यह वादिया यह मांटें प्ये यह गोल-गोल घुमते हुए रोड इतने सही है इतना सही है भाई कि यही मैं कहूं मेरे पर इस पीव को बया करने के लिए कोई सब्दी नहीं है और भाई आज मौसम भी वैसा ही एक्तम नेक्स लिबल का बना हुआ है एक्तम और भाईक राइडिंग दरने का यहीं मौसम भी आता है यहां आना ही आना है अब तो मुझे लगता है कि वह जाने का मनी ने कर रहा है मुझे तो लग रहा है चलते जाओ चलते जाओ जहां तक जा सकूँ भाई रोड रोड ऐसा हो वाइक चलाने का मज़ा नेक्स लेवल का आता है वाई लोग यू तर्लेके इस रोड पे आ चुके यहां से अप्राक्स पांसों मीटर है आइंग ट्रेजर बिल तो देखते हैं हुआ है अब लोग चले जा रहे है चले जा रहे है चले जा रहे एँ डारे कॉंस्टेंट आपन्छले में वाले है फोड़े राखे आदें एक यह फिर्स्ट वैला रेड़ वाला यहां का मजर कार है तो जो यह कार है कि है फ़र्सट कार यहीं से स्टार्ट किया था यहां के ओनर ने यह थार्ड बटी मिस्टर वीं कार है चो कि आप आप सभी को पता है एक टाइम पर मिस्टर भी बहुत ही ज्यादा फेमस कार्टून हुआ करता था इसके आगे मुझे उतना कार का विंटेस कार का नॉलेज नहीं है तो मैं आपको गलत इंफॉर्मेशन तो नहीं दूंगा तो इसलिए आपको जो कार्स पता है वह मुझे बता तो फुटेस सूट करने के बाद मुझे वह डिटेल दिया गया तो मैंने यहां पर मुझे उतना अच्छा से याद नहीं है तो मैं आपको उसके बारे में नहीं बता सकता हूं तो आप इस चीज़ को देखे और आए और यह सामने वाला जो आपको दिख रहा है बाइक यह वीमलण डूर्ट डूर्ट है यह नांटेइंप्ण जिरो वन में बनाया गया है यह मतलब जब आना इस बाइक को ऊपर पेरासोर्ट से बाइक्स बनाती है लेकिन उस टाइम में स्कूटर भी रोयल इंपुल्ड बनाती थी और आगे ये बहुत सारे बाइक्स हैं एंटिक और यहां पर थोड़ा काम वगेरा चल रहा है और अब आएए अंदर देखते हैं क्या है अंदर में खजाना छुपा हुआ तो यहां पर देखिए बहुत सारे स्कूटी स्कूटर बहुत सारे बिंटेज मॉडल मुझे तो सभी का नाम नहीं पता है लेकिन आप देखिए आपको पता है तो बताईएगा मुझे और यह कुछ हो पुराने टाइप के साइकेल्स है और यह इस वन और यह कुछ अंटिक्स वाच है कुछ और यह विंटेज कुछ है वाच और यही था आज का ट्रेजर्ड मेंजियम यह विंटेज पियानो है यही और रेडियो यह आज के टाइम पर तो देखने के लिए नहीं मिलता है पर लेकिन जिसने भी एक लेक्शन किया है इतना एंटिक है और इतना से है कि आप यहां पर आईए कुछ हंडर्ड रूपीज इंट्रिस है और आपका पैसा वसूल हो जाएगा यह बात का मैं गारंटी देता हूं इतने सारे अच्छे अच्छे कार्स और पाइक्स हैं कि आप देखते रहे जाएंगे वोल्सवगन विटल और वोल्सवगन विटल और वोल्सवगन करें बहुत कम देखने के लिए मिलता है अब बहुत ही अच्छा कलेक्शन है यहां का नमस्कार दोस्तों हलो आप सभी को आप सभी का मैं स्वागत करता हूं एस वी मोटो प्लॉक्स में तो मैं आज आया था ट्रेजर्ड वील्स तो यहां पर मुझे आने का बहुत अच्छ कलेक्शन है मेरे बगल में स्पाइडर मैन है और आप यहां आईए देखिए और इंजॉइ कीजिए मेरा यही कहना है और आप आईए और आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक सेर स्सक्राइब कीजिए और दबा कर शेर कीजिए और बगल में घंटे का बटन और ऐसे ही आते रहेगा और देखिए अभी तो मेरा यह गूंडा हो गया है और मैं यहां बैठा हूँ और आप देखिए यह अच्छा प्लेस है और आईए और में तरफ से यही रहेगा कि मतलब आप यहां पर आएंगे फैमिली के साथ आईए मतलब हिस्ट्री के लिए बह आटो ब्लॉग मोड में चलिए तो हम लोग वहां से बाहर आगे हैं और अभी हम लोग हाईवेग के हैं जैसा कि आप लोगों ने देखा कि मैंने उतना अच्छे वीडियो नहीं बनाया तो वहां पे मतलब थोड़ा मतलब यूटूब के लिए मतलब थोड़ा मतलब यूटूब के लिए पूरे अच्छी तरी के सब वीडियो नहीं बनाया है मैंने फूटेज लिए हैं जो मैं आपको वीडियो में डाल दूँगा वैसे तो वीडियो मतलब फूटेज भी बहुत अच्छे हैं उतना डिटेल में नहीं किया गया है मतलब यहां पर कौन सा कार एच्छी बहुत अच्छा जगह है और आप वहां पर बहुत सरह लिए भी बहुत सरा चीज है मतलब आप जो बिंटेज कार का कलेक्शन देखेंगे जो कि मतलब एक दम रियर है जो आप कहीं नहीं देखेंगे तो वह आप यहां आईए देखिए और हमारे साथ यूटूब पे इसी तरीके तब बने रहे हैं और आपका बाई ऐसे हैं ऐसे निव न बहुत बात करना है और ज्यादा तेज चलने पर कहीं तरीके से वाइस नहीं रिकॉर्ड होता है यह दिखेंगे फॉलसर वाले भाईया एकदम दागीन की तरह एकदम कॉर्णरिंग लेते हुए चार है चलिया अब हम भी खोड़ा थेट चलते हैं बात हो कि दीरे दीरे चला हुआ अगा आए ट्रक का एक्सिदेंट हो गया है यहां लुकेट अब्यू मैन क्या मस्ट व्यू है तो भाईयो आथ का ब्लाव मैं यहीं करता हूं तब आकर लाइक सेर और सुस्क्राइब कीजिए और आगे भी ऐसा ही ऐसा अच्छा अच्छा कंटेंट आपको वेट कर रहा है यहां से कोहाटी 18 किलोमेटर और हम लोग कोहाटी के तरफ जाते हुए और आपका भाई किसी तरीके से मैनत करता रहे आप ब्लॉगिंग करने में मैनत तो लगता है वैसे भी लगता है बाइक म से थांक्यू मेरे तरफ से और जिन्होंने नहीं स्क्राइब कर रहा है उन्हें भी अगर मेरे में कुछ कमी होगा तो वह बताईए और अगर अच्छा लगे वीडियो तो लाइक जरू किया कीजिए उससे बहुत ही मोटिवेशन मिलता है इस ताइप कर वीडियो बनाने के मैंने 2-3 घंटे की महनत लगी है आपने तरफ से पूरा ट्राइब किया है कि इस वीडियो में अपना बैस दू और यह सामने का व्यू बहुत अच्छा है और यहां भी आप फोटो क्लिक कर सकते हैं बहुत अच्छा तो चलिए अब मिलते हैं अगले ब्लॉग में आज का ब कर दो कर दो